पुलिस विशेश अभियान चलाएगी जिसके लिए पुलिस अधिक्षक ने सभी इस्थाई वारण्टीयों की धर्पकड करने के निरदेश दिये हैं इसके साथ ही स्थाई वारंटियों पर घोशित इनाम भी बढ़ा दिया गया है जिले के विभिन थानों में काफी संख्या में स्थाई वारंट लंबित है विभिन मामलों में फरार आरोपी जब नियायाले में उपस्थित नहीं होते हैं तो उनके खिलाफ इस्थाई वारंट जारी होता है यह इस्थाई वारंट संबंधी थाने में जाता है जहांकि पुलिस आरोपीयों को पकड़ कर नियायाले में पेश करती है इस्थाई वारंटियों की लगातार बढ़ती संख्या को देखते हुए पुलिस अधिक्षक नवनीद भसिन ने सभी थाना प्रभारियों को इस्थाई वारंटियों की तामीली के निर्देश दिये है जो भी इस्थाई वारंटी फरार है उनके संबंध में गोपनिय सूचनाय एकत्र कर थाना प्रभारी धर पकड़ करेंगे इसके लिए एस्थाई वारंटियों को पकड़ने पर 500 रुपय का इनाम मिलता था अब एक से तीन साल पुराने वारंट पर एक हजार तीन से पांच वर्ष पुराने वारंट पर तीन हजार पांच से साथ वर्ष पुराने वारंट पर चार हजार रुपय साथ से दस वर्ष पुराने वारंट पर पांच हजार उपए और दस से अधिक समय से फरार वारंटी पर दस हजार उपए का इनाम घोशित किया गया है वर्तमान में सबसे ज्यादा परिशानी का सबब बिजली विभाग के इस्थाई वारंटी बन चुके हैं लोगों ने जोपडियों में फ्री कनेक्शन ले लिया और अब बिना बिल जमा करेके जोपडियां खाली कर फरार हो गए अब पुलिस उनको पकड़ने जाती है तो वहां कोई नहीं मिलता जिससे बिजली विभाग के इस्थाई वारंट तामिल नहीं हो रहे है पास पास लम्मित चली आ रहे है तो पुरिसा दिख्षे माहोदे के द्वारा एक अभी नर्देशदारी किया गा है थानों को तीन वर्स से पांच वर्स तक का है उसको तीन हैर रुपेस इस तरह से अलगरा क्राटेगरी में इनाम देने की विवस्ता की गई है जिससे करमचारियों का मोलर बढ़ेगा और साधी करमचारी इस्थाई वारंटी तामिल कराने विशे सुरूची लेंगा तामिली अधिक स तीन है estou जा दो किया उन दो से लुए विवस्ता की अर्व侏वर तामिल ओओ को रहसे भी अर बढ़ेगा रूब helemaal क्लगरी में मुड़ेगरा में बढ़ी खरयों कि बढ़ेगा yum 캉 में शे अर्यान वांजूवरा है कर दो से लुप है a खम ग medषों का है अरो Er guidance से दो है झाल झाल